जय धन्वंतरी। आज का टॉपिक Maan Paribhasha 2 है। पार्ट वन में हमने मागध मान के बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन देखा था। पार्ट टू में हम KALING MAAN का डिस्क्रिप्शन देखेंगे और साथ ही थोड़े एमसीक्यू जो एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए उपयोगी है वह भी मैं बताऊंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक Maan Paribhasha Part 2। पार्ट वन में हमने देखा था मान के स्थान के आधार पर दो प्रकार होते हैं, मागध मान और KALING MAAN, जिसमें से मागध मान चरक द्वारा उपयुक्त है और KALING MAAN है वह सुश्रुत द्वारा उपयुक्त है। उस वीडियो में मैंने मागध मान को याद करने के लिए तीन न्यूमोनिक दिए थे जो इस प्रकार है: पत्र, मरा, सरसव, यव, गुंजा, माला। शान ने कॉल करके कर्कश आवाज में अर्धपल पल प्रसूति के लिए सामान मंगवाया। और तीसरा है अंजलि की माँ ने प्रश्न पूछा कि क्यों मंगवाया, और आठ बजे द्रोण भर के सूप और द्रोणी भर के खारी मंगवाई। अब इस पार्ट में मैं इसी तीन न्यूमोनिक में थोड़ा बहुत चेंज करके KALING MAAN जो सुश्रुत द्वारा उपयुक्त है वह कैसे याद रखना है वह बताती हूँ। आइए स्टार्ट करते हैं KALING MAAN। KALING MAAN के लिए भी पहला न्यूमोनिक आएगा पत्र, मरा, सरसव, यव, गुंजा, माला। इसमें से पत्र मरा एज it is रहेगा और सरसव, यव, गुंजा, माला में थोड़ा चेंज आएगा। अभी मैं इसको एक्सप्लेन करती हूँ। पत्र मरा में प से है तीस परमाणु से एक त्रस रेणु, त्र से छः त्रस रेणु से एक मरीचि, तीन मरीचि से एक राजिका और तीन राजिका से एक सरसव। ये मागध मान की तरह ही रहेगा। आगे सरसव, यव, गुंजा, माला, इनमें सिर्फ संख्या में ही परिवर्तन है, बाकी सारे एकम जो है वो एज it is ही है। मागध मान में हमने देखा था कि आठ सरसव से एक यव होता है, यहाँ पर बारह सरसव से एक यव होगा KALING MAAN में। यव में दो यव से एक गुंजा होगा, गुंजा में सात या आठ गुंजा से एक माशा होगा और चार माशा से एक शाण होगा। तो सरसव, यव, गुंजा और माशा, इनमें सिर्फ संख्या में ही परिवर्तन होता है, बाकी मागध मान की तरह ही है। यहाँ पर एक बात खास ध्यान रखनी है कि अगर KALING MAAN आए तो परमाणु से स्टार्ट करेंगे, लेकिन अगर सुश्रुतोक्त मान अगर लिखना है तो सुश्रुत का जो न्यूनतम इकाई है वह धान्य माश है। धान्य माश मतलब सरसव, तो हम सरसव से ही स्टार्ट करेंगे। अगर KALING MAAN के बदले सुश्रुत मान लिखना है तो सरसव, यव, गुंजा, माला से ही स्टार्ट होगा। आगे देखते हैं।
दूसरा न्यूमोनिक है, शान ने कॉल करके कर्कश आवाज़ में अर्धपल पल प्रसूति के लिए सामान मंगवाया। इसमें से अर्धपल और प्रसूति निकाल देना है और शान और कोल की जगह माशा आएगा। कर्कश और पल एज it is ही रहेंगे। मैं इसको एक्सप्लेन करती हूँ। छः माशा से एक कोल, दस माशा से एक कर्ष, चार कर्ष से एक पल, क्योंकि अर्धपल है वो बीच में निकल जाएगा। चार पल से एक अंजलि, यहाँ पर भी प्रसृति निकल जाएगा। तो शान ने कोल करके कर्कश आवाज़ में अर्धपल पल प्रसूति के लिए सामान मंगवाया। इसमें से हमें शान और कोल की जगह माशा कर देना है, कर्कश एज it is रहेगा, अर्धपल और प्रसृति निकाल देना है और पल भी एज it is रहेगा। तीसरा न्यूमोनिक है, अंजलि की माँ ने प्रश्न पूछा कि क्यों मंगवाया और बाद में आठ बजे द्रोण भर के सूप और द्रोणी भर के खारी मंगवाई। पिछले वीडियो में मैंने जैसे बताया था मागध मान का ये तीसरा न्यूमोनिक, KALING MAAN में भी ये तीसरा न्यूमोनिक एज it is ही रहेगा। इसको मैं एक्सप्लेन करती हूँ। दो अंजलि से एक मानिका, दो मानिका से एक प्रस्थ, दो प्रस्थ से एक आढ़क, दो आढ़क से एक द्रोण, दो द्रोण से एक शूर्प, दो शूर्प से एक द्रोणी और दो द्रोणी से एक खारी। यह जो तीसरा न्यूमोनिक है वो दोनों में समान है, तो यह तीसरा न्यूमोनिक एज it is ही याद रखना है। न्यूमोनिक में अंजलि से अंजलि मान आएगा, माँ से मानिका आएगा, प्रश्न से हमें प्रस्थ याद रखना है, आठ से आढ़क याद रखना है, द्रोण से द्रोण ही आएगा, सूप से शूर्प याद रखना है, द्रोणी से भी द्रोणी ही आएगा और खारी से भी खारी ही आएगा। तो यह थे KALING MAAN। अब मागध मान और KALING MAAN की तुलना देखते हैं। चरक संहिता के अनुसार चार शाण से बारह माशा बनता है। बारह माशा में 384 धान्य माश होता है, मतलब एक कर्ष में 384 धान्य माश होता है। और सुश्रुत संहिता के अनुसार एक कर्ष में 192 धान्य माश होता है। इस हिसाब से अगर देखें तो सुश्रुत संहिता के मान की तुलना में चरक संहिता का मान अप्रोक्सीमेट डबल है। आगे देखते हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो कि एमसीक्यू और शॉर्ट क्वेश्चन के लिए उपयोगी है। यह आधुनिक मत अनुसार है। एक वाल में तीन रति होता है। एक निष्क में चरक के अनुसार थ्री माशा होता है और सुश्रुत के अनुसार चार माशा होता है। एक कोल में हाफ तोला होता है और एक तुला में पाँच शेर, जो कि सुश्रुत ने बताया है।
तो यह था KALING MAAN का पूरा डिस्क्रिप्शन। मैंने पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में मागध मान और KALING MAAN को विस्तृत तरीके से बताया है। आपको यह वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि मैं अपना अगला वीडियो और बेहतर बना सकूं। अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो मेरी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you so much.